Hello everyone, this is KD Sharma and you are watching your YouTube channel the R S campus, जहां पर आज हम प्रोनाउन की क्लास फोर्थ करने जा रहे हैं और इस क्लास में हम सीख रहे हैं Correct Use Of pronouns. इसकी अपनी सीरीज चलने वाली है जिसमें आज का टॉपिक है पर्सनल प्रोनाउन, मतलब correct use of personal pronoun. अब पर्सनल प्रोनाउन होते क्या है? जो बोलने वाले हैं वो फर्स्ट पर्सन कहलाते हैं, आई और वी, ठीक है। जो सुनने वाला है वो सेकंड पर्सन कहलाएगा यू, और थर्ड पर्सन बच गया जिसके बारे में बात की जाती है, ही आ गया, सी आ गया, इट आ गया, दे आ गया। तो इनका कब और कहाँ किस प्रकार यूज करना है इस क्लास में आज इनके बारे में हम डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं, लेकिन क्लास शुरू करने से पहले कुछ डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आज की इस क्लास में जो कंसेप्ट्स होने वाले हैं उनके बारे में कुछ बेसिक चीज़ें जान लेते हैं ताकि जो कंसेप्ट्स है वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए किस प्रकार है। सबसे पहले हम इन तीन बिंदुओं को मार्क कर लेते हैं, ठीक है, जिसमें सबसे बड़ा और टॉप लेवल का मार्क क्या है अपना, वर्ब। इस कंसेप्ट में या इंग्लिश ग्रामर में अपन बात करें तो वर्ब एक बहुत ही आवश्यक चीज़ होती है। इंग्लिश में सेंटेंस हो या कुछ भी बात करनी हो वो वर्ब के माध्यम से ही की जाती है। अब वर्ब ये कहती है कि मेरे इधर वाला पार्ट, ठीक है, इधर वाला पार्ट कौन सा आएगा, सब्जेक्ट, जिसको अपन नॉमिनेटिव केस के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। पहली बात समझ में आ गई कि वर्ब के इधर, वर्ब के इधर कौन सा केस आएगा, सब्जेक्टिव केस। अगर इधर बात करें तो इधर कौन सा केस आता है, ऑब्जेक्टिव केस, जिसे आप ऑब्जेक्ट के नाम से जानते हैं, ठीक है। लेकिन कभी-कभी सब्जेक्टिव केस भी आ जाता है। क्यों आता है, कैसे आता है, किस सिचुएशन में आता है, उसकी बात आगे करेंगे। दूसरी बात, वर्ब के बाद में ऑब्जेक्ट आएगा, ये तो कंफर्म है, ठीक है। और एक चीज और होती है प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन भी अपने बाद में क्या लेगी भाई, ऑब्जेक्टिव केस लेगी। ये दो चीजें आपको स्पेशली समझनी है। जैसे लाइक अपना क्या है, वर्ब है, अनलाइक वर्ब है, बट क्या है, प्रीपोजिशन भी है, कंजक्शन भी है, एक्सेप्ट क्या है, प्रीपोजिशन है, सच एज क्या है, ये कंजक्शन के रूप में, कनेक्टर के रूप में काम करते हैं, ठीक है। तो ये वर्ब लाइक और अनलाइक दोनों वर्ब है, तो इनके बाद में क्या आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा। अब ये दोनों प्रीपोजिशन की तरह आ जाए तो भी क्या आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा, ठीक है। अब एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन क्या रहता है, लेट वाला।
ठीक है कि लेट के बाद में सब्जेक्ट लिखे या ऑब्जेक्ट लिखे, लेकिन याद रखो कि लेट क्या है, अपनी वर्ब है। तो इंपेरेटिव सेंटेंसेज भी जितने शुरू होते हैं उनके बाद में कौन सा केस आता है, objective case. Is it clear? तो चलिए अब क्लास को शुरू करते हैं और एक एक चीज़ को अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। ठीक है, तो अपना सबसे पहला रूल है वर्ब के बाद तथा प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है, इतना ही आपको याद रखना है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, let he go, he go होगा क्या? ही गो नहीं होगा, क्योंकि ही क्या है, सब्जेक्टिव केस, जबकि लेट क्या है अपनी वर्ब, और वर्ब के बाद कौन सा केस आता है, ऑब्जेक्टिव केस। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, let him go, let him go, उसे जाने दो। और देखो यहाँ पे लेट के बाद में आई आ गया, ही आ गया, ठीक है, दो सब्जेक्ट आ रहे हैं, दो नॉमिनेटिव केस आ रहे हैं, तो भी रूल वही होगा क्योंकि लेट क्या है, वर्ब है। तो आई की जगह तो क्या कर देंगे, मी कर देंगे, ही की जगह क्या कर देंगे, हिम कर देंगे, तो अपना सेंटेंस सही हो जाएगा। आगे देखिए, Sachin laughed at you and I, you को देखा तो नहीं पता चला कि सही है या गलत, क्योंकि you subjective case में भी यू ही रहता है और ऑब्जेक्टिव केस में भी सेम रहता है, तो यहाँ पता नहीं चलेगा। अब इनके बारे में क्यों पता करना है, तो यहाँ पर देखिए एट अपना क्या है, प्रीपोजिशन है। एट क्या है भाई, प्रीपोजिशन है। प्रीपोजिशन के बाद में ऑब्जेक्टिव केस आता है, तो यू तो अपना सही है, चाहे ऑब्जेक्ट हो या सब्जेक्ट हो, ये तो सेम रहने वाला है। लेकिन आई को देखते हैं तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। अगर यहाँ आई की जगह मी कर दें तो ये अपना सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। Is it clear? अगला देखिए, divide these mangoes between, between क्या आ गई अपनी, प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन के बारे में कंप्लीट डिटेल आपको मिलेगी जब प्रीपोजिशन वाला चैप्टर पढ़ेंगे। अभी हमें फोकस करना है पर्सनल प्रोनाउन से रिलेटेड जो बातें होगी उन पर। यहाँ बात करेंगे तो कंफ्यूजन ज़्यादा होगा। अभी यहाँ जो बताया जा रहा है उसको यही याद रखना है, और फिर प्रीपोजिशन पढ़ते समय कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Is it clear? तो चलिए देखते हैं आगे। यहाँ सी लिखा हुआ है, प्रीपोजिशन के बाद मतलब गलत हो गया, तो यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, हर लिखेंगे तो सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, आई आ रहा है गलत है, इसकी जगह मी लिखेंगे तो सही हो जाएगा। और देखिए यू आर लाइक हर, यहाँ लाइक प्रीपोजिशन का काम कर रहा है, जिसका मतलब होगा के जैसा। क्या मतलब होगा, के जैसा। तो इसके बाद में सी गलत हो गया, यहाँ क्या आ जाएगा, हर आ जाएगा। Is it clear? इसी प्रकार अगला देखिए, माय सन लुक्स लाइक, मेरा बेटा दिखता है के जैसा।
मेरा बेटा के जैसा दिखता है, किसके जैसा? लुक्स लाइक I, जैसा मैं, तो यहाँ पर आई गलत हो जाएगा, इसकी जगह क्या आएगा? मी। मेरा बेटा मेरी तरह दिखता है। Is it clear? चलिए आगे और भी एग्जाम्पल है, उन्हें भी देखते हैं। अगला एग्जाम्पल देखिए, everyone attend the class except he. Except अपनी क्या है? प्रीपोजिशन है, ठीक है, प्रीपोजिशन है तो इसके बाद में क्या आना चाहिए? ऑब्जेक्टिव केस। इसका मतलब अपना ही गलत हो गया, इसकी जगह अपन क्या लिख सकते हैं? हिम, जो कि अपना बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और देखिए, जिसको आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, थोड़ा अलग कंसेप्ट है, I have no liking for such a man as him, ठीक है, एज हिम हो गया। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, सच और एज का जो जोड़ा होता है इसके बाद में सब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है, ऑब्जेक्टिव केस गलत माना जाता है। तो आपको ये तो मिल गया सच, ठीक है जी, सच मिल गया, ये आगे जाके एज मिल गया, ठीक है, दोनों चीज मिल गई। तो यहाँ पर हिम नामक शब्द गलत हो जाएगा, इसकी जगह अपना शब्द होगा ही, जो बिल्कुल करेक्ट होगा। Is it clear? चलिए अब अगले कंसेप्ट की बात करते हैं, फिर एग्जाम्पल से और भी अच्छे से समझेंगे। रूल नंबर सेकंड है अपना, ऑल आ जाए, none, every, any, no, everything, everybody, nothing, something, nobody, nowhere. अगर आपको ये शब्द दिखाई दे रहे हैं सेंटेंस के शुरू में, ये सेंटेंस शुरू हो गया, यहाँ पर आपको ऑल मिल गया, नन मिल गया, एवरी मिल गया, एनी मिल गया, नो मिल गया, एवरीथिंग, एवरीबडी, समथिंग, कुछ भी मिल गया इनमें से, और इनके बाद में अगर आपको बट दिखाई दे रहा है, बट दिखाई दे रहा है और इसके बाद में सब्जेक्टिव केस का यूज होगा, मतलब सब्जेक्ट का यूज होगा, और यहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस का यूज भी किया जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छा सब्जेक्टिव केस को माना जाता है। लेकिन एक और कंडीशन है, ये शब्द आते हैं आपके, ऑल आ गया, एवरीबडी आ गया, नथिंग आ गया, नो आ गया, नो वन आ गया, नोवेयर आ गया। अगर इनके बाद में आपको कोई वर्ब दिखाई दे रही है सेंटेंस में, मतलब बट नहीं मिल रहा है, वर्ब के बाद में आपको बट दिखाई दे रहा है, तो इसके बाद में आपको ऑब्जेक्टिव केस का यूज करना होगा। अगर आप इस जगह सब्जेक्टिव केस का यूज करते हैं तो वो गलत हो जाएगा। इसे और भी अच्छे से समझने के लिए चलिए कुछ एग्जाम्पल है उन्हें देखते हैं। लेकिन आपको यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपको ये सभी शब्द मिल जाए, इनके तुरंत बाद बट है तो आप सब्जेक्टिव केस का ही यूज करें, जिसको ज़्यादा बेहतर माना जाता है। वैसे ऑब्जेक्टिव केस का यूज भी किया जा सकता है। और इन शब्दों के बाद में आपको वर्ब दिखाई देती है, वर्ब के बाद में बट दिखाई देता है, तो बट के बाद में ऑब्जेक्टिव केस का ही यूज होगा। Is it clear? चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। तो सबसे पहला अपना एग्जाम्पल है, आपको एवरी वन मिल गया, एवरीवन के तुरंत बाद क्या मिल रहा है, बट मिल रहा है ना, तो इसके बाद में सी लिखा हुआ है, तो क्या सही है कि सर बिल्कुल करेक्ट है। Everyone, one, all, something, everything, ये सब आ जाए, इनके बाद में तुरंत बाद में अगर बट आता है तो यहाँ पर सब्जेक्टिव केस का भी यूज होता है और ऑब्जेक्टिव केस का भी यूज होता है। लेकिन सबसे ज़्यादा बेहतर किसको माना जाता है, सब्जेक्टिव केस को सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है अकॉर्डिंग टू सेंस। ठीक है, इसी प्रकार अगला देखिए, एवरी वन मिल गया, इसके तुरंत बाद बट मिल रहा है, लेकिन अब की बार किसका यूज हो गया, ऑब्जेक्टिव केस का, मतलब ये भी ठीक है, लेकिन ज़्यादा ठीक कौन सा होगा, सब्जेक्टिव केस वाला। आगे देखिए, अलग कंसेप्ट है, थोड़ा ध्यान देना। Everyone was there, everyone मिल गया आपको, इसके बाद में आपको क्या मिल रही है भाई, वर्ब मिल रही है, वर्ब मिल गई। वर्ब के बाद में आगे देखेंगे क्या मिला, बट मिल गया, बट मिल गया। तो बट के बाद में अब यहाँ पर आई जो है वो अपना सब्जेक्टिव केस है, जबकि रूल क्या कह रहा है कि अगर everyone, someone, anyone, anything, nobody, इनके बाद अगर आपको वर्ब दिखाई दे रही है, वर्ब दिखाई दे रही है, उसके बाद में बट आ रहा है, मतलब वर्ब के बाद में बट का यूज हो रहा है, तो आगे जाकर सब्जेक्टिव केस का यूज नहीं होगा। इसकी जगह हम लिख सकते हैं मी, जो कि अपना ऑब्जेक्टिव केस है, और ये बिल्कुल सही रहेगा। आई अपना क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, अगला अपना कंसेप्ट है जिरंड के बाद ऑब्जेक्टिव केस का यूज होता है। जिरंड क्या होता है, मेन वर्ब होती है, ठीक है, मेन वर्ब जिसकी फर्स्ट फॉर्म आती है अपनी, इसके साथ में I N G जोड़ दो, जिसे आप वर्ब की फोर्थ फॉर्म के नाम से भी जानते हो, यही अपना जिरंड होता है। ये एक नाउन की तरह बिहेव करता है, मतलब एक नाउन के रूप में यूज किया जाता है। Is it clear? इसके बारे में और बाकी डिटेल से जो बात होगी वो अपन वर्ब वाले चैप्टर में अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलो इन्हें कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल है टॉकिंग लिखा हुआ है, ये अपना जीरंड है। ठीक है, जीरंड है तो इसके बाद में क्या आना चाहिए, ऑब्जेक्टिव केस आना चाहिए, जबकि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, सब्जेक्टिव केस, इसका मतलब ये गलत हो गया। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, हिम लिख देंगे। अगला देखिए विजिटिंग, ये अपना जीरंड है, तो जीरंड के बाद में कौन सा केस आता है, ऑब्जेक्टिव केस, इसका मतलब वी गलत हो जाएगा, वी की जगह क्या लिखेंगे, अस लिखेंगे। Is it clear? तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट की ओर। अगला अपना कंसेप्ट है रूल नंबर फोर है, जिसमें इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव बोलते हैं टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है उसे इन्फिनेटिव बोला जाता है। ठीक है, इन्फिनेटिव वर्ब होती है, तो इन्फिनेटिव वर्ब के दोनों तरफ ऑब्जेक्टिव केस का यूज होता है, मतलब ये टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ गई, इसके इधर भी ऑब्जेक्टिव केस का यूज होगा और इसके इधर भी ऑब्जेक्टिव केस का यूज होगा। ठीक है, तो आपको इन्फिनेटिव के दोनों तरफ ऑब्जेक्टिव केस का यूज करना है। तो आपको इन्फिनेटिव के दोनों तरफ किसका यूज करना है? ऑब्जेक्टिव केस का। चलिए एग्जाम्पल से देखते हैं। जैसे I requested she to come, ये अपना इन्फिनेटिव आ गया। वैसे यहाँ पर वर्ब है और वर्ब के बाद भी अपना ऑब्जेक्टिव केस ही आता है, तो यहाँ पर सी क्या हो गया? गलत हो गया। इसकी जगह क्या लिखेंगे? हर लिखेंगे, तो अपना सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। Raja hopes to meet I, तो यहाँ पर टू मीट क्या आ गई? अपनी इन्फिनेटिव वर्ब आ गई। तो इसके बाद में कौन सा केस आता है? ऑब्जेक्टिव केस। इसका मतलब आई अपना गलत हो गया, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? मी लिख देंगे, तो अपना सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Is it clear? चलिए एक और एग्जाम्पल है, यहाँ कुछ सीखने की बात है, वो भी ध्यान देना। You guessed he to be I, ये टू बी क्या है? ये भी एक इन्फिनेटिव है। टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इन्फिनेटिव होता है, ठीक है, लेकिन बी भी क्या है? अपनी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, जिसके बारे में आगे और भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर टू बी लिखा हुआ है, तो इससे पहले ही नामक शब्द गलत हो गया, क्योंकि इन्फिनेटिव के दोनों तरफ किसका यूज होगा? ऑब्जेक्टिव केस का। तो यहाँ पर ही की जगह हम क्या कर देंगे? हिम कर देंगे। आई की जगह क्या कर देंगे? मी कर देंगे, क्योंकि दोनों तरफ कौन सा केस आएगा? Objective case. Is it clear? Rule number five, यदि दो नॉमिनेटिव के बीच तुलना हो, दो सब्जेक्ट के बीच में तुलना हो, तो एज या देन के बाद नॉमिनेटिव केस का यूज होगा। मतलब दो सब्जेक्ट के बीच में क्या हो? तुलना हो और सेंटेंस में एज आ जाए, देन आ जाए, तो इनके बाद में कौन सा केस आएगा? नॉमिनेटिव केस, मतलब सब्जेक्ट लिखना होगा, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, फर्स्ट एग्जाम्पल है अपना Rani is as fat as, आपको एज दिख रहा है दोनों तरफ, तो एज के बाद में क्या आएगा भाई? नॉमिनेटिव केस आएगा। इसका मतलब अपना मी गलत हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा आई। Is it clear? इसी प्रकार अगला देखिए, I run faster than, than मिल गया, देन के बाद में कैसा आएगा? दूसरी चीज आई रन फास्टर देन, किसी अन्य की बात हो रही है, तुलना हो रही है किसी सब्जेक्ट की, तो देन आ गया, तो देन के बाद में क्या आएगा? नॉमिनेटिव केस। इसका मतलब अपना हिम क्या हो गया? गलत हो गया। यहाँ पर अपन क्या लिखेंगे? ही लिखेंगे, तो अपना सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Is it clear?